प्रिट्योगीता गर की गद्यान सिंग जो हमारे समधी भी हुए और उनके घर की सारी मैलाएं जो हैं वो यहाँ पार्टिसिपेट कर रही है इसमें भाग ले रही है और कुछ सीन ऐसा है कि रागनी सिंग और अनुराग सिंग ये लोग जीते जीते भी हार जाते हैं जो बात विक्राल सिंको बहुत पसंद आती है और वो कहता भी कि आज आप हार करके भी जीत गए कितना प्राउड अपने दम आते हैं आपको आज ये बहुत बड़ा त्याग दिया हूँ है और अपनी बेटा जी पी उतना ही प्राउड है मुझे उसको हर लेवल के ट्रेनिंग उसको दी है उसने कैसे बिजनस किया जाता है कैसे हथियार चलाया जाता है कि किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर रागनी से वो अपने आपको अकेली महसूस ना करे उसे हर तरह की की दुनियादारी जो है वो समझ में आनी चाहिए बेटा जी इसने ट्रेंड किया और जो शादी भी हुई है तो बंदूक के नोग पर शादी हुई थी मैंने पूरे बारात को अगवा कर लिया था क्योंकि मैंने पैसे दिये थे कि यह बारात तो मेरे ही घर आएगी लेकिन बारात किसी और के घर जा रही है तो यह बात मिसे बरदाश नहीं होती और उस बारात का रुख जो है मैं अपने मंडप की तरफ मोड़ देता हूं लेकिन कहीं न कहीं आपकी बेटी और दामाद इस बात से सहमत है खुसी है परिवार में अगर बाप ने इतनी दबंगाई दिखाई है तो बहुत सारी उलजने आई परिवार में डेफ प्यार पनफ चुका है अब लिट सी अब आगे जो हमारे स्क्रिप्ट राइटर है या जो क्रेटिव हैड है चैनल्स के अब वो उसको कैसे मोड़ देते हैं यह तो इनको बनेरवर करता है पर अभी तक फिलहाल यह चल रहा है तैंक यू सो मुझ मेरा असली नाम है सुनील कुमार सिंग और शो में मैं करेक्टर कर रहा हूँ विद्वान सिंग करें विद्वान सिंग यादपूरी फैमिली के साथ में एक कंपटिशन में क्या है यह एक गाउं में कपल रेस हो रही है इसमें सारे जोडे भाग लेंगे इसमें मेरे बेटे दोनों जोड़े जीते हैं इशो को वही एक जिग्यासा कि कौन जीतेगा कौन क्या होगा यह सामने वाले को और अच्छी मदद मिले वो तरक्की करें मारा एक मतलब एक अच्छे संसकार है पूरे परिवार में वही देखता आपको गरगे क्या ही है कि अहां देखिये मेरी धर्म पत्री जो हैं ओ थोड़ी बहुत मैं यह नही सी बात कि थोड़ी बहुत उनके मत अलग होते हैं ओधोडी शायद पैसे को लेके लालची भी नहीं कहुँगा थोड़ी मा चाहती है कि ज्यादा पैसा रहा है उनके पास बस इतनी सी बात और मैं ऐसा हूँ जो हमेशा सिर्फ और सिर्फ सही का साह देता हूँ अगर गलत है चाहे मेरा बेटा हो चाहे मिरी बहू हो चाहे मिरी पत्नी हो या मा हो कोई भी हो मैं उसके साथ नहीं हूँ जो सही है मैं हमेशा उसके साथ हूँ